दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि यहाँ पे मैं दो मेजर टीवी को कंपेयर करने वाला हूँ जो रिसेंटली लॉन्च हुई है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Nokia tv 2020 को कंपेयर करेंगे मोटोरोला 2020 से और बताएंगे सारी डिटेल्स और जितने भी कंफ्यूजन है इस वीडियो को देखने के बाद क्लियर हो जाएंगे। तो ये मेरा वादा है आप सभी से। तो वीडियो को आपको स्टार्ट टू एंड जरूर देखना है बिना स्किप किए और कोई भी पॉइंट मिस मत करना क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, करना शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो Happy Guide. Let get started. दोस्तों यहाँ पे मैं एक तरफ रख लेता हूँ Motorola tv को और दूसरी तरफ रख लेते हैं Nokia tv को। और यहाँ पे सबसे पहले कंपेयर करें इसके वेरिएंट्स के बारे में, तो जहाँ पे मोटोरोला आपको दे रहा है चार वेरिएंट, जो है 32 इंच का, 40 इंच का और इसकी जो सीरीज़ है zx2 series है। ये तो फिलहाल सीरीज़ से अपने को कुछ लेना देना नहीं क्योंकि ये एक ब्रांड अपने हिसाब से मैनेज करते हैं। और जो दो वेरिएंट और है, जो है एक 43 इंच का और 55 इंच का, वो आते हैं रीवो सीरीज़ के अंडर। और दूसरी तरफ बात करें Nokia tv में, तो Nokia tv में आपको 6 वेरिएंट्स देखने मिल जाएंगे। शुरुआत होगी 32 से और जाएगी 65 इंच से। उसमें आपको फुल एच डी, एच डी और 4K variants देखने मिल जाएंगे। और बात करें टीवी के डिस्प्ले और पैनल के बारे में, तो दोनों ही टीवी में वीए पैनल दिया गया है। वीए पैनल का मतलब है कि यहाँ पे व्यू एंगल्स उतने अच्छे नहीं होने वाले, तो यहाँ पे इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा व्यू एंगल्स में। इसी के साथ ही दोनों टीवी में डायरेक्ट एलईडी बैकलाइटिंग सोर्स दी गई है, 8 बिट एफआरसी पैनल है, मतलब यहाँ पे भी आपको 1 मिलियन से भी ज़्यादा कलर देखने मिल जाएंगे। 60 हर्ट्ज का स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट दिया गया है। और अब यहाँ पे एक मेजर डिफरेंस है डिस्प्ले को लेके, जहाँ पे ब्राइटनेस निट्स में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है दोनों ही टीवी में। जहाँ पे Motorola tv दे रहा है आपको ब्राइटनेस निट्स शुरू होती है उनकी 300 से और जाती है 350 निट्स से तक। और दूसरी तरफ बात करें Nokia tv में, Nokia tv की ब्राइटनेस शुरू होती है 325 से और जाती है 420 तक। तो ये डिफरेंस है और यहाँ पे ये मेजर डिफरेंस निकल के आता है दोनों ही टीवी को कंपेयर करने के बाद। और इसी के साथ ही साथ जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है उसमें भी बहुत ही ज़्यादा फर्क है। जहां पे मोटोरोला आपको दे रहा है three thousand raise to one का कॉन्ट्रास्ट रेशियो, दूसरी तरफ नोकिया की टीवी में आपको five thousand raise to one का कॉन्ट्रास्ट रेशियो देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे एक मेजर डिफरेंस है। तो यहाँ पे सीधा सीधा समझ में आ रहा है कि नोकिया की ब्राइटनेस वगैरह और कॉन्ट्रास्ट रेशियो बहुत ही बढ़िया देखने मिलेगी। और बात करें टीवी के एचडीआर कैपेबिलिटीज के बारे में, तो दोनों ही टीवी में आपको एचडीआर टेन का सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक मेजर फर्क है जो आता है डॉल्बी विजन को लेके। आपको मोटोरोला के टीवी में डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने मिल जाएगा, लेकिन नोकिया की टीवी में आपको वो देखने नहीं मिलेगा। तो ये एक मेजर फ़र्क है नोकिया की टीवी में जो आपको ध्यान रखना है अगर आप ये टीवी लेने का प्लान कर रहे हो। इसी के साथ ही साथ एक प्लस पॉइंट जाता है नोकिया की टीवी को पिक्चर क्वालिटी में, जहां पे अच्छे ब्लैक्स दिखाने के लिए माइक्रो डिमिंग टेक्नोलॉजी यूज की गई है। यहाँ पर फाइव वन ट्वेल्व डिमिंग जोन्स दिए गए हैं जो आपको बहुत ही बढ़िया ब्लैक्स दिखाएंगे, डार्कर और एकदम बोलते हैं ना जबरदस्त वाले ब्लैक्स आपको nokia tv में देखने मिल जाएंगे। बात करें यहाँ पे टीवी के साउंड आउटपुट के बारे में, तो मोटोरोला की टीवी में आपको 50 वॉट का साउंड आउटपुट देखने मिल जाएगा 55 इंच के वेरिएंट में, और जो 43 इंच का वेरिएंट है वहाँ पे 24 वॉट का साउंड आउटपुट देखने मिल जाएगा 4K variant में। और जो उनका HD और फुल HD TV है उसमें आपको जो साउंड आउटपुट देखने मिलेगा वो 40 वॉट का है। तो यहाँ पे मुझे मतलब कौन सा लॉजिक लगाया है मोटोरोला टीवी ने कि भाई यहाँ पे आप HD full HD में आप दे रहे हो साउंड आउटपुट 40 what का और 4K variant में दे रहे हो 24 वॉट का। तो ये लॉजिक तो मुझे कोई भी एंगल से समझ में नहीं आया। ब्रांड्स कुछ भी करते हैं उस पर अपने को कुछ लेना देना नहीं है। दूसरी तरफ बात करें अभी nokia tv के बारे में, तो नोकिया के टीवी में आपको 40 वॉट का साउंड आउटपुट दिया, दिया गया है और जो स्पीकर लगाए गए अटैच Onkyo स्पीकर्स लगाए गए, तो यहाँ पे जो साउंड क्वालिटी है दोनों ही टीवी की बहुत ही अच्छी होने वाली है, क्योंकि साउंड आउटपुट बहुत ही बढ़िया है और जो Onkyo के स्पीकर है ज़्यादा अच्छे होते हैं, जहाँ तक मैंने पर्सनली उनको सुना हुआ है। और बात करें यहाँ पे दोनों ही टीवी के साउंड टेक्नोलॉजी के बारे में, तो जहाँ पे मोटोरोला आपको दे रहा है डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट और दूसरी तरफ आपको नोकिया दे रहा है डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट। तो यहाँ पे दोनों ही टीवी के साउंड आउटपुट और टेक्नोलॉजी बहुत ही बढ़िया है, लेकिन सबसे बढ़िया कौन सी है वो मैं आपको पर्सनली जब मैं एक्सपीरियंस करूंगा, हैंड्स ऑन रिव्यू करूंगा तभी बता सकता हूं। और बात करें यहाँ पे टीवी के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो दो के दोनों ही टीवी आती है एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ। तो लेकिन यहाँ पे एक डिफरेंस निकल के आता है, जहाँ पे मोटोरोला टीवी आती है एंड्रॉयड 10 के साथ और जो nokia tv आती है वो एंड्रॉयड 9 के साथ। ये डिफरेंस अभी के लिए है, शायद फ्यूचर में अपडेट आ जाए नोकिया की टीवी में और वहाँ पे आपको एंड्रॉयड 10 भी देखने मिल जाए। तो ये फिलहाल के लिए एक डिफरेंस निकल के आता है। इसी के साथ ही साथ बात करें यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज और रैम को लेके, तो जहाँ पे मोटोरोला टीवी का रैम दिया गया है टू जी बी का और थर्टी टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है फोर के वेरिएंट्स में। और दूसरी तरफ बात कर, और जो मोटोरोला की टीवी है उसमें जो एच डी और फुल एच डी है वहाँ पे इंटरनल स्टोरेज आपको सोलह जी बी का देखने मिल जाएगा। बात करें यहाँ पे nokia tv की इंटरनल स्टोरेज और रैम के बारे में, तो यहाँ पे जो HD और फुल एच डी वेरिएंट्स है वहाँ पे आपको वन पॉइंट फाइव जी बी का रैम और सोलह जी बी, आठ जी बी का इंटरनल स्टोरेज। और दूसरी तरफ बात करें उनके फोर के वेरिएंट्स में, तो वहाँ पे आपको दो जी बी का रैम और सोलह जी बी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। तो इंटरनल स्टोरेज भी दोनों ही टीवी का ठीक ठाक दिया गया है एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से। लेकिन यहाँ पे जो फोर के वेरिएंट्स में मोटोरोला ने काम किया है thirty two G B internal storage, जो बहुत ही बढ़िया किया है, क्योंकि एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम में जितना इंटरनल स्टोरेज और रैम ज़्यादा उतना ही बढ़िया, क्योंकि यहाँ पे आप ढेर सारे गेम्स और ऐप्स डाउनलोड करोगे प्ले स्टोर से। और बात करें यहाँ पे दोनों ही टीवी के सीपीयू और जीपीयू के कॉम्बिनेशन के बारे में, तो जहाँ पे मोटोरोला आपको दे रहा है मीडियाटेक का A fifty three quad core processor और जो जीपीयू दिया गया है जी फिफ्टी दिया गया है। Nokia tv में आपको मिल जाएगा A55 quad core processor और जो जीपीयू दिया गया है माली 470 दिया गया है। बात करें यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में तो दो के दोनों टीवी में आपको मेजर जो कंटेंट प्रोवाइडर है वो आपको प्री इंस्टॉल देखने मिल जाएंगे, जैसे Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube, ये सब तो प्री इंस्टॉल देखने मिल ही जाएंगे। और आपको जो रिमोट मिलता है वॉइस एनेबल्ड रिमोट मिलता है और रिमोट में आपको गूगल असिस्टेंट का फीचर तो मिल ही रहा है। इसी के साथ ही साथ आपको डेडिकेटेड कीज भी मिल जाएंगे, जहां पे आपको मोटोरोला की टीवी में आपको मिल जाता है नेटफ्लिक्स और प्राइम वीडियो का डेडिकेटेड कीज। दूसरी तरफ बात करें नोकिया के टीवी में, नोकिया के टीवी में आपको एक Z5 का कीज दिया गया है डेडिकेटेड, वो मुझे समझा नहीं क्योंकि ब्रांड कुछ भी करते हैं, क्योंकि Z5 मुझे लगता है बहुत ही कम लोग यूज़ करते हैं अगर मैं कंपेयर करूं अमेजॉन प्राइम और नेटफ्लिक्स से, तो ये कीज I think उनको भी प्राइम वीडियो और नेटफ्लिक्स का ही देना चाहिए था। बट फिलहाल जैसा मैंने कहा ब्रांड कुछ भी करते हैं। इसके साथ ही साथ यहाँ पे बात करें कुछ पोर्ट्स के बारे में, कनेक्टिविटी और पोर्ट्स के बारे में, तो जहाँ पे तीन HDMI port और दो USB port देखने मिल जाएंगे दो के दोनों ही टीवी में। उसमें से एक HDMI port are port है जिससे आप होम थिएटर वगैरह कनेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ ही साथ थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक दिया गया, ऑडियो वीडियो का पोर्ट दिया गया, तो जितने भी रिक्वायर्ड पोर्ट्स होते हैं दो की दोनों ही टीवी में आपको देखने मिल जाएंगे। और ब्लूटूथ भी दिया गया है दोनों ही टीवी में, लेकिन जो नोकिया की टीवी में ब्लूटूथ दिया गया है टू वे शेयरिंग के हिसाब से दिया गया है और जो मोटोरोला की टीवी में आपको सिंगल शेयरिंग के हिसाब से दिया गया है। आप एक टाइम पे दो डिवाइस कनेक्ट कर सकते हो नोकिया की टीवी में वाया ब्लूटूथ, लेकिन मोटोरोला की टीवी में आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे। तो ये एक डिफरेंस है कनेक्टिविटी के मामले में। दूसरा मेजर डिफरेंस जो हम सभी को समझना बहुत ही जरूरी है, जहां पे आपको मोटोरोला दे रहा है डुअल बैंड वाईफाई और दूसरी तरफ बात करें नोकिया की टीवी में, नोकिया की टीवी में आपको सिंगल बैंड वाईफाई मिलता है। तो ये बहुत ही मेजर डिफरेंस है, क्योंकि मैंने पर्सनली यूज़ किया तोशिबा की टीवी जो डुअल बैंड वाईफाई कंपनी बोल रही थी, लेकिन सिंगल बैंड वाईफाई मिला उसमें। जब मैं उसको टेस्ट किया, उसका वीडियो बनाया, ऊपर लिंक कर दूंगा, वो चेकआउट कर लीजिए। तो यहाँ पे सिंगल बैंड वाईफाई में कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा मैंने फेस किया और मुझे बेकार लगा। तो यहाँ पे एक और अगर आप वाईफाई एनेबल टीवी ले रहे हो, स्मार्ट टीवी ले रहे हो, तो वहाँ पे आप अमेजॉन प्राइम, नेटफ्लिक्स और जो भी कंटेंट आप देखोगे उस समय आप इंटरनेट यूज़ करोगे तो वो एक बहुत ही मेजर प्रॉब्लम लगता है मेरे, मतलब ये क्यों उन्होंने ऐसा किया नोकिया वाले ने। और इसी के साथ ही साथ आपको बिल्ट इन क्रोमकास्ट मिल जाएगा दोनों ही टीवी में, और दो की दोनों ही टीवी एंड्रॉइड सर्टिफाइड टीवी है। और अब यहाँ पे बात करें दोनों ही टीवी के प्राइसिंग के बारे में, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो दोनों टीवी के प्राइसिंग, और यहाँ पे प्राइसिंग में बस 19-20 का ही फर्क है और कंफ्यूजन भी ज़्यादा है। मैंने पूरी कोशिश की कि आपको जितने मेजर पॉइंट्स होते हैं एक टीवी लेने के लिए और समझने के लिए, सारे पॉइंट्स यहाँ पे मैंने कवर किए हैं। और यहाँ पे अगर आप मेरा अगर रिकमेंडेशन लोगे तो यहाँ पे मुझे लगता है मैंने दोनों ही टीवी अभी तक देखी नहीं है, क्योंकि भाई हम बहुत बड़े यूट्यूबर तो नहीं है, लेकिन हम हमेशा यही सोचते हैं कि जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, हम भी जो ट्रस्ट करते हैं उनके लिए एक ऐसा वीडियो लाए, एक ऐसी बातें बताए जो आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है और आपके जो पैसे हैं उसको सही जगह लगाए, उसको वेस्ट ना होने दे। यही हमारे चैनल का मोटो है। जो रिव्यू यूनिट्स गए हैं बड़े यूट्यूबर्स के पास, वो सिर्फ अच्छी अच्छी बातें बताएंगे। वहाँ पे शायद आपको ये खुल के कोई नहीं बताएगा single band WiFi, dual band WiFi, contrast ratio, brightness nits, ये सब आपको कोई भी नहीं बताने वाला, क्योंकि वहाँ पे उनके पास बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड बोलते हैं ना, स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस दी गई थी ब्रांड की तरफ से और उनको पैसे भी मिलते हैं। तो ये आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप बड़े यूट्यूबर्स का व्यूअर्स और सब्सक्राइबर देख के आपको लगता है कि ये बंदा सच बोल रहा है, लेकिन यहाँ पे ये समझना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि वो ब्रांड की तरफ से है, ना कि आपकी तरफ से। तो ये एक बहुत ही खास बात है जो मैं आज आज आपके साथ पहली बार शेयर कर रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। और इसी के साथ ही साथ अगर आप मुझसे पूछोगे तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि दोनों ही टीवियाँ बहुत ही टक्कर की हैं और पिक्चर क्वालिटी को कहना कौन सी अच्छी होगी, लेकिन नोकिया की टीवी में मुझे थोड़ा सा ऐसा मुझे स्पेक्स को देख के लग रहा है कि शायद बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो सकती है, क्योंकि वहाँ पे कॉन्ट्रास्ट रेशियो ब्राइटनेस बहुत ही बढ़िया है। लेकिन दूसरी तरफ मैं बात करूँ जब मोटोरोला टीवी के बारे में, तो वहाँ पे डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिल जाता है, एच डी आर टेन आपको नोकिया में मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे Dolby vision plus H D R ten तो बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन बन जाता है। ऑडियो आउटपुट दोनों ही टीवी के बहुत ही बढ़िया है, तो ऑडियो में आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ऑडियो दोनों ही टीवी का आपको बहुत ही अच्छा देखने, बहुत ही अच्छा सुनने मिल जाएगा। तो दोस्तों यही थे सारे पॉइंट्स इस टीवी के बारे में। और एक और पॉइंट मैं जो भूलने जा ही रहा था कि दोनों ही टीवी के डिजाइन के बारे में, तो दोनों ही टीवी आती है एकदम थिन बेजल के साथ, प्लास्टिक की बॉडी दी गई है। लेकिन यहाँ पे एक फर्क जो निकल के आता है मोटोरोला के टीवी में, जो उसके जो टेबल टॉप स्टैंड है वो बहुत ही जबरदस्त दी गई, मतलब उसका जो लुक्स है बहुत ही बढ़िया है। Nokia tv का भी जो टेबल टॉप स्टैंड है वो भी अच्छा है, लेकिन अगर मैं दोनों टीवी के टेबल टॉप को कंपेयर करूं तो मोटोरोला की टीवी का बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो ये सारे डिफरेंस है जो आपको समझना बहुत ही ज़रूरी थे। और यहाँ पे आप वीडियो को ख़त्म करते हैं और आपको मैं मिलूंगा अगले ही वीडियो में बहुत ही जल्दी एक धमाकेदार कंटेंट के साथ। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए और नोट इसी के साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम पे भी जुड़ जाइए हमारे साथ, वहाँ पे भी आपके सवालों के जवाब तो हम दे ही देते हैं। इंस्टाग्राम पे डीएम कर दीजिए, वहाँ पे कोशिश करूंगा वहाँ पे भी आपके सवाल के जवाब दे दूं। और इसी के साथ ही साथ कमेंट सेक्शन भी आपके लिए ओपन ही रखा हुआ है, तो वहां पे भी आप लिख सकते हो। और बस अब, अब मिलेंगे अगले वीडियो में। So till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.